Good morning student. Today we will continue our second chapter Partnership Organization. इसमें Partnership Organization की जो फीचर्स जो है इनके बारे में डिस्कस कर रहे थे। तो आज जो है हम जनरल जो फीचर्स जो हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए, all these features which are not laid down law are called general characteristics, they are as follow. क्या करें बेटा कि जो हमारी जो जर्नल जो है फीचर्स जो है, जो सामान्य जो विशेषताएं जो है, इनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे कि जो Partnership के वे फीचर्स जिनका यानी कि विधान में स्पष्ट उल्लेख नहीं किया जा किया है, उनको हम General Features में इंक्लूड करते हैं। क्या करें बेटा कि वो सभी जो फीचर्स जो है जिनको लॉ में इंक्लूड नहीं किया गया है या लॉ में जिनका, अ, उल्लेख नहीं किया गया है, उनको हम जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स या सामान्य विशेषताओं में इंक्लूड करते हैं। They are as follow, जो कि नीचे इस प्रकार से हैं। नंबर एक, अनलिमिटेड लायबिलिटीज। अनलिमिटेड लायबिलिटीज का मतलब क्या होता बेटा? असीमित दायित्व। In Partnership every partner has an unlimited liability. In other, in other words, every partner is responsible collectively and करा कि individually for all the liabilities of Partnership. For example, in case of dissolution of Partnership firm, if the liabilities of the firm exceed its assets, the creditors have the right to get करा कि their loan recovered from any partners either collectively or individually. Unlimited liabilities में क्या करे बेटा कि Partnership जो है साझेदारी के अंदर प्रत्येक पार्टनर्स की जो लायबिलिटीज होती है वो अनलिमिटेड होती है। अनलिमिटेड का मतलब अ, असीमित होती है। क्यों? या दूसरे शब्दों में हम ये कहें कि प्रत्येक पार्टनर्स जो है कह रहा कि व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक रूप से कह रहा कि उत्तरदायित्व तो होता है किन के लिए, जो, अ, लाइबिलिटीज होती है उनके लिए। फॉर एग्जाम्पल, यदि साझेदारी जो है उसका विघटन हो जाता है, उसका डिजोल्वेशन हो जाता है, तो कह रहा है कि उस सिचुएशन में जो उसकी लाइबिलिटीज बनती है, यानी कि जो लाइबिलिटीज जो है उसकी एसेट से एक्सीड होती है, अधिक होती है, तो उस सिचुएशन में जो लोन ले रखा है, है Partnership फर्म ने जो लोन ले रखा है, जो क्रेडिटर्स जो है वो कह रहा है कि उनके पास इस प्रकार का अधिकार होता है कि वे व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक रूप से अपनी रिकवरी करेंगे। तो इसलिए कह रहा है कि Partnership में जो पार्टनर्स की लाइबिलिटीज है बेटा वो अनलिमिटेड होती है, लिमिटेड नहीं होती। यानी कि जब किसी Partnership का डिजोल्व हो जाती है और कह रहा है कि उसके जो लोन जो है उसकी लाइबिलिटी जो है उसकी एसेट से ज़्यादा होती है, तो कह रहा है कि उसकी डोमेस्टिक प्रॉपर्टी जो है उससे रिकवरी की जाती है और ये पार्टनर्स जो है इंडिविजुअली या कलेक्टिवली जो है रूप से, अ, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। नो सेपरेट इंडिविजुअलिटी, क्या कह रहा है बेटा यहाँ, नो सेपरेट इंडिविजुअलिटी कह रहा है कि Partnership में कह रहा है कि अलग से अस्तित्व नहीं होता। जैसे कंपनी होती है, कंपनी में, अ, कंपनी अलग होती है और शेयर होल्डर अलग होता है। कंपनी का जो सेपरेट एग्जिस्टेंस होता है उसके पास इस प्रकार का राइट होता है कि वो अपने नाम से कंपनी जो है अपने नाम से प्रॉपर्टी रख सकती है, किसी के अगेंस्ट जो है फाइल सूट कर सकती है या कंपनी के अगेंस्ट फाइल सूट की जा सकती है। कह रहा है कि Partnership में ऐसा नहीं होता कि the existence of the Partnership can not be separate from the partners. क्या कह रहा है कि Partnership का जो अस्तित्व है साझेदारी में सा-, जो का साझेदारी का अस्तित्व है वो साझेदार से, जो पार्टनर्स है साझेदार से अलग नहीं होता। This means, इसका अर्थ है that all the contract कह रहा है कि connected with the firm are also applicable to the partners individually as well as collectively. क्या कह रहा है कि जो फर्म द्वारा जो भी अनुबंध किए गए हैं, जो भी कॉन्ट्रैक्ट किए गए हैं, उनके लिए कह रहा कि पार्टनर्स जो है वो व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक रूप से उनके ऊपर भी ये अप्लीकेबल होते, लागू होते हैं। नेक्स्ट जो है एटमोस्ट गुड फेथ, Partnership जो है बेटा क्या है, अत्यंत सद्विश्वास पर आधारित होती है। एब्सोल्यूट फेथ क्या कह रहा है, absolute faith among the partners is the foundation of any Partnership. किसी भी साझेदारी का जो एटमोस्ट गुड फेथ है ये इसका आधार होता है, इसी के बेसिस पर जो है Partnership जो है वो बनती है। कह रहा है कि in the absence of this characteristics, कह रहा है कि there is the no justification, no justification left from for partnership good good faith the here simply क्या कह रहा है कि that all the partners should give every type of information करा कि affecting the firm and firm to one another and if करा कि necessary necessary will consult other partner before taking before taking any decision and करा कि गिव ए ट्रू करा कि account of all the business deal done by any one of them. क्या कह रहा है बेटा इसमें? ये कह रहा है कि जो एटमोस्ट गुड फेथ जो है इसका मतलब क्या है? अत्यंत सद्विश्वास, क्योंकि जो पार्टनर्स जो है उनके बीच में एक एटमोस्ट गुड फेथ का होना जरूरी होता है, क्योंकि ये इसकी Partnership का एक फाउंडेशन होता है, एक आधार होता है। इस करैक्टरिस्टिक्स के एब्सेंस में, इस विशेषता के अभाव में साझेदारी का कोई औचित्य नहीं रह जाता। यहाँ एटमोस्ट गुड फेथ का अर्थ यह है कि जो ऑल पार्टनर्स जो है एक दूसरे से को फर्म के हित को प्रभावित करने वाले, अ, सभी जो डिसीजंस होते हैं या बातों की जानकारी देंगे। यदि आवश्यक हो तो किसी कार्य को करने से पहले अन्य सभी साझेदारों से सलाह करेंगे तथा अपने द्वारा किए गए सौदा का सच्चा विवरण प्रस्तुत करेंगे। एटमोस्ट गुड फेथ का मतलब क्या है कि पर-, प्रत्येक साझेदार जो है, क्योंकि क्या कह रहा है कि एटमोस्ट गुड फेथ जो है ये एक Partnership का आधार होता है। जब विश्वास होता है तभी हम Partnership में पार्टनर्स, अ, बनते हैं। कह रहा है कि इसलिए सभी पार्टनर्स जो है वो, अ, अपने, अ, फर्म से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट जो डिसीजन लेने से पहले आपस में डिस्कस करेंगे और कह रहा है कि एक दूसरे से जितनी भी बिजनेस से रिलेटेड इम्पोर्टेंट जो मैटर है उनके बारे में शेयर करेंगे। इस प्रकार का होना जरूरी होता है। कह रहा है कि restriction on transfer of interest. Restriction का मतलब होता है प्रतिबंध, ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट जो अपना हित है, अपना हिस्सा है, उसको ट्रांसफर करने पर प्रतिबंध होता है। किसमें? Partnership में। क्यों बेटा? क्योंकि इसका मेन अभी बताया था एटमोस्ट गुड फेथ। Partnership जो है अत्यंत सदविश्वास के ऊपर है। जो पार्टनर्स हैं उनमें विश्वास होता है, उसी बेसिस पर Partnership बनती है। यदि आप अपना जो शेयर्स जो है दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफर कर रहे हैं तो हो सकता है कि उन पार्टनर्स में आपस में एटमोस्ट गुड फेथ न हो, इसलिए यहाँ कहा गया है restriction on transfer of interest, यानी कि हिस्सा जो है, हित है, उसको ट्रांसफर करने पर प्रतिबंध होता है। It is the, it is clear that the base of Partnership is mutual faith, यानी कि क्या है कि आप, जो आपसी विश्वास पर आधारित होता है Partnership में। हेंस नो करा के partners can transfer his interest in the, in the firm without the approval of all other partners. क्या कह रहा है बेटा, इसलिए कोई भी पार्टनर्स जो है अपना हिस्सा जो है बिना पार्टनर्स जो है उनकी सहमति के वो अपना शेयर या इंटरेस्ट जो है वो ट्रांसफर नहीं कर सकता। All the remaining partners will be करा कि willingly to accept the new partners only when they find him trustworthy. इसका मतलब क्या कह रहा है कि ये कह रहा है कि बेटा कि, अ, जब तक जो रिमेनिंग जो पार्टनर्स हैं, शेष सभी साझेदार सहमत न हो जाएँ, शेष सभी साझेदारों, अ, साझेदार नए प्रवेश करने वाले जो व्यक्ति को फर्म में साझेदार बनाने के लिए तभी तैयार होंगे यदि वे उनको अपना विश्वास पात्र समझेंगे। इसलिए कह रहा है कि यहाँ जो है, अ, रेस्ट्रिक्शन होता है, कोई भी पार्टनर जो है अपना इंटरेस्ट जो है, अपना हित जो है बिना सभी पार्टनर्स के अप्रूवल के वो ट्रांसफर नहीं कर सकता। तो इस प्रकार की ये जो Partnership जो है, इनकी जो फीचर्स जो है, करेक्टरिस्टिक्स जो है, इनके बारे में डिस्कस कर रहे थे। कल जो है हमने यानी कि, अ, स्टैट्यूटरी जो, अ, करेक्टरिस्टिक्स है उनके बारे में डिस्कस किया गया। आज जो है हम जनरल जो है जो फीचर्स होती हैं, सामान्य जो विशेषताएँ हैं Partnership की, उनके बारे में डिस्कस किया गया।